तो सबसे पहले चलिए जान लेते हैं कि आपका बिहार सिविल कोर्ट का परीक्षा कब होगा और इसको लेकर के क्या खबर अभी दोस्तों निकल के आई है। यहाँ पे जितने भी लोग आठ सौ रुपया, एक हज़ार रुपया यहाँ पे आ, फॉर्म भरने में लगा था ना जी सितंबर अक्टूबर में, तो छः महीना से ऊपर हो गया फॉर्म भरे हुए, अभी तक कोई भी यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई सूचना निकल के नहीं आ रहा है कि परीक्षा कब होगा। लेकिन खबर क्या निकल के आई है चलिए जान लेते हैं। बिहार सिविल कोर्ट का सात हज़ार छः सौ बानवे पदों पर परीक्षा होने वाला है और यहाँ पे अट्ठारह से बीस लाख लोग दोस्तों अप्लाई किए हैं और 30 अप्रैल को दोस्तों पटना हाई कोर्ट असिस्टेंट का एग्जाम होना तय है। लेकिन यहाँ पे लोग जानना चाहते हैं कि हमारा तो छः महीना से ऊपर हो गया, हमारा एग्जाम कब होगा। तो यहाँ पे देखिए पेच कहाँ पे फंसा हुआ है, इसका जो पेच है ना, यहाँ पे संख्या इतना ज़्यादा है अठारह से बीस लाख, वो इमेजिन नहीं किए थे कि इतना ज़्यादा कैंडिडेट हो जाएंगे। इसके वजह से सेंटर को लेकर के, क्योंकि देखिए पाँच साल छः साल में, अब ध्यान दीजिएगा, पाँच साल छः साल में एक बार परीक्षा होता है बिहार सिविल कोर्ट का। अब ये नहीं चाहते हैं कि हमारे दामन में दाग लग जाए। दामन में दाग का मतलब कि परीक्षा हो और यहाँ पे हवा उड़ जाए कि पेपर वायरल हो गया, तो ये हो गया तो वो हो गया। तो इसी की वजह से फूंक फूंक करके ये कदम रख रहे हैं। जितना भी सेंटर का चुनाव किया जा रहा है ना, वो पूरी तरह से ख्याल रख रहे हैं कि ऐसे सेंटर का यहाँ पे चुनाव किया जाए जहाँ पे कभी भी चोरी चकारी न हुआ हो, जहाँ पे पूरी तरह से सुरक्षा का ख्याल रखते हुए परीक्षा संपन्न कराया जाए। क्योंकि यहाँ पे संख्या दोस्तों बहुत ज़्यादा है, कम संख्या नहीं है, अठारह से बीस लाख कम संख्या नहीं होता है। इसी के वजह से देरी हो रहा है सेंटर के चुनाव में कि कहाँ पे सेंटर रहे और कहाँ पे सेंटर न रहे। और इसी को सुरक्षा के दृष्टि से ये हो रहा है चीजें कि ये एग्जाम हमेशा नहीं होता है, चार साल पाँच साल पर एग्जाम होता है। तो एग्जाम ऐसा लिया जाए कि कोई हवा न उड़े और किसी भी प्रकार का चोरी चकारी वाला बात न रह जाए। इसी की वजह से थोड़ा लेट हो रहा है। और ये दोस्तों क्या है ना कि कोई आयोग नहीं हो कि आकर के बार बार आपको मीडिया के सामने और आपको बोले कि फलना तारीख से एग्जाम होगा, ऐसा ये आयोग नहीं है, कोई बीपीएससी नहीं है। ये क्या होता है ना कि साफ तौर पे बोलते हैं कि हम आपको वेबसाइट पे ही बताएंगे, जो बताएंगे वेबसाइट पे बताएंगे। लेकिन इतना खबर दोस्तों जरूर निकल के आ रहा है कि मई, देखिए मई में क्या होगा कि मई में कोई ना कोई देखिए डेट आने वाला है। एक तो 10 मई के अंदर में आपको कोई ना कोई नोटिस निकल के सामने आ जाएगा कि एग्जाम आपको कब लेना है, लास्ट मई में कि जून में, इसको लेकर के कोई आ जाएगा। दूसरा जो लिंक जारी होगा उसमें इस बात को लेकर के क्लियरेंस हो जाएगा कि आपका आपका जो एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिव, इसको लेकर के मतलब अपडेट आ जाएगा। दूसरा जो नोटिस रहेगा इस बात को लेकर के रहेगा कि आपका देखिए एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिव कर दिया गया। यानी कि देखिए मुझे जहां तक लगता नहीं कि मई लास्ट नहीं तो जून चला जाएगा। 10 जून तक आपको चांस बन रहा है, मई लास्ट में लिंक एक्टिव हो जाएगा और जून में 10 तारीख तक के अंदर में एग्जाम होने का चांस बन रहा है। कोई आधिकारिक तौर पे हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि छह महीना से ऊपर हो गया।
और इसका रिकॉर्ड है कि छः महीने के अंदर में एग्जाम ले लेता है, लेकिन पटना हाई कोर्ट के बाद तुरंत इसी पर नजर बना हुआ है। पटना हाई कोर्ट का परीक्षा कब है? 30 अप्रैल को 550 पदों के लिए। इसके बाद इसी पर नजर बना हुआ है। तो मई में, हालांकि देखिए मई में एग्जाम अगर होने वाला रहता ना 15 मई 20 मई को, तब तक तो अब तो पाँच छः दिनों में यहाँ पे आपको नोटिस देखने को मिल जाता, लेकिन ऐसा कुछ भी यहाँ पे माहौल बनते हुए नहीं दिख रहा है कि पाँच छः दिनों में कोई नोटिस आने वाला है। और नोटिस अगर आता भी है तो इस बात को लेकर के आगाह करने के लिए आएगा कि आपका एग्जाम हम बहुत ही जल्द लेने वाले हैं, आप लोग घबराइए मत। अभी तो 10 दिन पहले हम आपको नोटिस देखे थे जिसमें आपको दिया गया था कि ये जो अफवाह फैलाया जा रहा है कि एग्जाम होने वाला है मई में जून में, ये पूरी तरह से गलत है, आप लोग निश्चिंत रहिए। तो यानी कि वो नोटिस जारी का, जारी करने का मतलब ये हुआ कि अभी आप लोग निश्चिंत रहिए, इसीलिए वो नोटिस जारी किए थे। अगर तुरंत उनको एग्जाम लेना होता है ना पंद्रह दिन में, बीस दिन में, एक महीना में, तो वो नीचे में कहीं ना कहीं मेंशन कर देते कि आप लोग घबराइए मत, बहुत ही जल्द आपका एक परीक्षा ले लिया जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया था, केवल इतना लिखा गया था कि ये जो बातें कही जा रही है वो झूठ है, अभी हम परीक्षा लेने वाले नहीं है। लेकिन इतना जान जाइए कि जून आपका व्यर्थ जाने वाला नहीं है। लास्ट मई में आपको लिंक एक्टिव किया जा सकता है और एडमिट कार्ड का लास्ट मई के लास्ट वीक में, और आपको जून में परीक्षा लिया जा सकता है, क्योंकि अब दोस्तों छः महीना से ऊपर हो गया और लगातार वो अपना काम कर रहे हैं, पेपर वगैरह बनाने का बात हो या फिर लगातार मीटिंग वगैरह करने की बात हो या फिर कहाँ पे सेंटर रखना है इसको लेकर के वो लगातार मीटिंग वगैरह कर रहे हैं। तो घबराइए मत दोस्तों, आपका जो मेहनत है व्यर्थ नहीं जाने वाला है और आपका पैसा, मेहनत सब कुछ यहाँ पे बस लगातार लग रही है। क्योंकि बहुत लोग क्या है ना कि बहुत लोग इसी चक्कर में पढ़ाई छोड़ दिए हैं कि पता नहीं कब परीक्षा होगा, और इसी चक्कर में वो क्या कर रहे हैं कि तैयारी नहीं कर रहे हैं। इसी में आप दोस्तों बाजी मार लीजिएगा। इसी में क्या होगा ना कि लगातार पढ़ाई करते रहिएगा ना तो आपका स्कोर ऊपर चला जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, करेक्शन को लेकर के अभी दोस्तों कोई ऐसा नहीं कहा गया है कि जिसका जिसका मतलब कि फॉर्म में गलती हो गया था उनका करेक्शन को लेकर कोई अपडेट नहीं आया है, लेकिन आप उनको मेल कर सकते हैं, ठीक है। पीटी होगा कि नहीं यह भी अभी डिसाइड नहीं हुआ है कि आपको प्यून में पीटी होगा कि नहीं होगा। वो अभी मंथन कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि इतने सारे बच्चे हैं क्या किया जाए। लगभग 9 से 10 लाख लोग पीटी प्यून का यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए हैं, तो वो सोच रहे कि इतने सारे बच्चे हैं क्या किया जाए, एक ही बार में कर दिया जाए फाइनल कि इनमें दो पीटी मेंस दोनों रखा जाए। तो वो इसको लेकर के मीटिंग्स वगैरह कर रहे हैं। एक तो डिटेल देखिएगा नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एक डिटेल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा कि आपका पीटी किसमें होगा किसमें नहीं होगा, किसका कितने तारीख को एग्जाम होगा, ये पूरा का पूरा सिनेरियो आपको देखने को मिल जाएगा एक फाइनल नोटिस में। तो हालांकि देखते हैं लगातार, देखिए आधिकारिक साइट पे हम अपना नज़र बना के रखे हैं, कोई भी खबर आएगी उनके तरफ से साफ तौर पे कहा जाता है कि हम किसी भी प्रकार की कोई भी सूचना सीधे वेबसाइट पे देंगे, घबराइए मत। वो प्रिंट मीडिया या सोशल मीडिया में आकर के डायरेक्ट स्टेटमेंट नहीं देते हैं, इसी की वजह से लोग नहीं समझ पाते हैं कि एग्जाम कब होगा। उनका साफ तौर पे कहना है कि सीधे वेबसाइट पे हम आएंगे, वहीं पे अपडेट कर देंगे, आप लोग बने रहिए, बहुत ही जल्द आपको कोई ना कोई खुशखबरी सुनने को मिल जाएगी, क्योंकि मई लास्ट तक आपको एक डिटेल नोटिस देखने को मिल जाएगा कि किसमें पीटी होगा, किसमें पीटी नहीं होगा, एग्जाम कब होगा, एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिव कब किया जाएगा, इसको लेकर के मई में ही नोटिस आपको देखने को मिलेगा। हालांकि एग्जाम का चांस जून 10 जून तक आपको मिल रहा है कि 10 जून तक एग्जाम हो जाएगा, ऐसा अनुमान है। तो चलिए दोस्तों, कोई भी खबर आएगी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, पूरी तरह से ऑथेंटिक जारी ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास करेंगे। हम ऐसा बिल्कुल नहीं कहते कि आपको 10 तारीख को परीक्षा होगा, 20 तारीख को परीक्षा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं। हम साफ तौर पे कहते हैं कि आधिकारिक तौर पे कोई भी खबर आएगी तो हम बताने का प्रयास करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अभी इतना ही, मिलते हैं आपसे के साथ, तब तक इजाजत दीजिए। जय हिंद, जय भारत।